नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट एग्ज़ाम 2021 के लिए संस्कृत के मॉडल टेस्ट पेपर के बारे में। ये अपना बारहवां मॉडल टेस्ट पेपर है। यदि इससे पहले के ग्यारह मॉडल टेस्ट पेपर नहीं दिए हैं तो आप चैनल पर जाके दे सकते हैं। दोस्तों, संस्कृत के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे और तीस में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं आपको लास्ट में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं ये टेस्ट। पहले आपको गद्यांश दे रखा है, इस पर आधारित प्रश्न बताएंगे, उनका जवाब आपको देना है। तो ये पूरा गद्यांश आप देख सकते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है। अब इकसठ से लेकर नब्बे तक क्वेश्चन देखेंगे। यस्य स इत्यस्मिन् पदे विभक्ति अस्ति अस्ति। यस्य स में कौन सी विभक्ति है? प्रथमा, तृतीया, षष्ठी या सप्तमी। ये इकसठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं यस्य स में कौन सी विभक्ति है मेरे प्यारे साथियों। प्रश्न नंबर इकसठ का जो राइट आंसर है वह हो जाएगा विकल्प नंबर तीन, षष्ठी विभक्ति है। तीसरा आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दुर्जनों इत्यत्र प्रयुक्त उपसर्ग वर्तते। दुर्जनों में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? दुर, दुस, दु, दुर्ज। बताएं जल्दी से बासठ नंबर का राइट आंसर। प्रश्न नंबर बासठ का जो राइट आंसर रहेगा वह दुर रहेगा। दुर्जनों में दुर उपसर्ग है, पहला विकल्प बिल्कुल सही है प्रश्न नंबर बासठ का। तिरसठ की ओर बढ़ते हैं। बलवान इत्यस्मिन् पदे प्रयुक्त प्रत्यय वर्तते। वान, सत्री, वतुप या मतुप। बलवान शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है मेरे प्यारे साथियों, ये बताना है तिरसठ नंबर के अंतर्गत आपको। तो बलवान में जो है दोस्तों वह मतुप प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। विकल्प नंबर चार आपका बिल्कुल सही रहेगा, बलवान में मतुप प्रत्यय। तिरसठ का चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर चौसठ की ओर बढ़ते हैं। कस्या विधाया वृद्धि भवति मानव है, मानव से, मानवे या मानवा नाम। ये आपके सामने क्वेश्चन है चौसठ नंबर। कस्य विद्या वृद्धि भवति। तो यहाँ पर जो चौसठ नंबर का आंसर है दोस्तों वो आपको बताना अब कमेंट बॉक्स में जल्दी से। प्रश्न नंबर जो चौसठ है उसका राइट आंसर दूसरा विकल्प मानवस्य विद्या वृद्धि भवति, यहाँ पर दूसरा विकल्प सही रहेगा।
अगला देखें प्रश्न नंबर पैंसठ, सुखस्य शांतेश्च प्राप्त्यर्थ सर्वदा सत्संगति करणीया इत्यत्र अव्ययपदमस्ति। इसमें अव्ययपद कौन सा है? ये जो सेंटेंस आपको दिखाई दे रहा है, विकल्प हैं आपके शांतेश्च, प्राप्त्यर्थ, सर्वदा या करणीया। बताइए पैंसठ का राइट आंसर दोस्तों। प्रश्न नंबर पैंसठ आपके सामने अवेलेबल है। तो पैंसठवें का राइट आंसर सर्वदा रहेगा। सर्वदा इसमें अव्यय पद है, तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है। प्रश्न अगला, उसमें जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं आपको इस पद्यांश में से आंसर देना है, तो पद्यांश दे सक, देख सकते हैं आप आराम से। फिर छियासठ नंबर क्वेश्चन भी इसके साथ दिखा देता हूँ। शुश्रूषस्व अत्र क लकार है? शुश्रूषस्व में कौन सा लकार है? लट लकार, लोट लकार, विधिलिंग लकार या लंग लकार। ये चार विकल्प आपके सामने है। छियासठ नंबर का आंसर बताइएगा। प्रश्न नंबर जो छियासठ आपको दिखाई दे रहा है प्यारे मित्रों, इसका उत्तर रहेगा लोट लकार का प्रयोग हुआ है। बिल्कुल दूसरा विकल्प जिन्होंने से बताया करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आद्य अत्र का प्रत्यय, आद्य में कौन सा प्रत्यय है? की, ल्यू, क्विप या कितिन। यहाँ पर ल्यू की जगह आप लेप कर लेना, ये गलत छप गया है, लेप कर लेना यहाँ पर। बताइए अब आद्य में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है दोस्तों? जी आद्य में लेप प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, आगे उपसर्ग है, पीछे ये है, तो दूसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा प्रश्न नंबर सड़सठ का। आगे बढ़ते हैं अड़सठ की तरफ। भागवेश्वनुत्सकिनी अत्र संधि नाम किम? भागवेश्वनुत्सकिनी में कौन सी संधि है? वृद्धि, गुण, यण या अयादि। चार विकल्प आपके सामने अड़सठवें में बताइए राइट आंसर। भागेश्वनुत्सकिनी, इसमें जो संधि है दोस्तों वह यण संधि का प्रयोग हुआ है, बिल्कुल तीसरा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर अड़सठ का। आगे बढ़ते हैं गुणसितर नंबर में। सपत्नी जने अत्र के समास है? सपत्नी जने शब्द में कौन सा समास है? तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययभाव या बहुब्रीहि। ये चार विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं। तो 69 का आपको राइट आंसर बताना है, सपत्नी जने में कौन सा समास है? प्यारे साथियों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार रहेगा, बहुब्रीहि समास का प्रयोग हुआ है, सपत्नी जने में बहुब्रीहि समास है। चौथा विकल्प आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। श्लोकेस्मिन किम छंद, श्लोक में कौन सा छंद है? विकल्प आपके हैं शार्दुल विक्रीडितम, वसंत तिलका और मंदाक्रांता और मालिनी। तो मैं आपको वर्ण यहाँ पर गिन गिन के दिखा देता हूँ, फिर आप बताइएगा कौन सा है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। उन्नीस वर्ण है प्यारे साथियों, अब आप पता कर लीजिए कौन सा छंद है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस में कौन सा होता है? शार्दुल विक्रीडितम। बिल्कुल पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सितर का पहला ऑप्शन करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं इकहत्तर नंबर में, ओष्ठ्य वर्ण अस्ति। ओष्ठ्य वर्ण कौन सा है? व, ब, ग, छ, ये चार विकल्प आपके सामने दोस्तों। ओष्ठ्य वर्ण, यहाँ पर ये ब लिखा हुआ है, बताइए जल्दी से। तो इसका राइट आंसर बे यहाँ पर है, ये वही है, बताएं जल्दी से। इकहत्तर का राइट आंसर दूसरा ऑप्शन हो जाएगा उपध्यानम ओष्टो। बिल्कुल बे जो है ओष्टे में आएगा, दूसरा विकल्प आपका बिल्कुल सही है इकहत्तर नंबर का। बहत्तर नंबर में बढ़ते हैं, अहम पुस्तकम पठामि इति वाक्य क्रमवाच्य भविष्यति, इसको क्रमवाच्य में बदलना है। पहला विकल्प मया पुस्तकम पठ्यते, दूसरा मया पुस्तकेन पठ्यते, तीसरा अहम पुस्तकेन पठ्ये, चौथा मया पुस्तकम पठ्ये। तो बहत्तर नंबर का अब आपको राइट आंसर बताना है कि अहम पुस्तकम पठामि का वाच्य परिवर्तन क्या होगा। तो इसका जो वाच्य परिवर्तन है वो हो जाएगा मया पुस्तकम पठ्यते। बिल्कुल पहला ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, बहत्तर नंबर का पहला ऑप्शन। अगला है अंतस्था अंतस्थ वर्णा संति। अंतस्थ वर्ण कौन से हैं? स्वरा कतय मप्रियंत वर्णा य व र ल या स स स है। बताइए अंतस्थ वर्ण कौन से होते हैं दोस्तों? जी हाँ, यल वर्ण अंतस्थ होते हैं। यल वर्ण का मतलब ये व र ल, बिल्कुल तीसरा विकल्प यहाँ पर सही रहेगा 73 में तीसरा। 74 की तरफ बढ़ते हैं। भाषा या कौशलानी संति, भाषा के कौशल कितने हैं? बार बार ये क्वेश्चन आता है। चत्वार है, चत्वारी, चतस्र या चतुर। देखिए विकल्प कितने अच्छे दिए हैं आपको, अब कंफ्यूज होने वाली स्थिति है, तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, नपुंसकलिंग का रूप बनेगा चत्वारी, तो यहाँ पर दूसरा विकल्प सही रहेगा मेरे प्यारे साथियों, 74 का दूसरा ऑप्शन करेक्ट है, भाषा या कौशलानी चत्वारी संति। आगे बढ़ते हैं, वाचन कौशल से विकास भवति। पहला मौखिक अभिव्यक्ति माध्यमेन, श्रवणाभ्यासेन, मौन पठनेन या भूमिका निर्वहनेन। बताइए पिछहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा? वाचन कौशल से विकास है भवति। तो साथियों पिछहत्तर नंबर जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर रहेगा मौखिक अभिव्यक्ति माध्यम, इसके माध्यम से वाचन कौशल का विकास होता है। पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर है पिछहत्तर नंबर में।
प्रश्न नंबर छिहत्तर की ओर आते हैं। रामेण अहम दृश्य इति वाक्यम कृतवाच्य भविष्यति, इसका कृतवाच्य बताना है। पहला विकल्प रामेण मया दृश्य, दूसरा राम है माम पश्यति, तीसरा राम है अहम पश्ये, चौथा राम है माम पश्ये। बताइए दोस्तों, आपको इसका कृत्रिवाच्य बनाना है। यह क्रमवाच्य में है, कृत्रिवाच्य में आपको ट्रांसलेट करना है। तो यहाँ पर छिहत्तर नंबर का राइट आंसर हो जाएगा राम है माम पश्यति, बिल्कुल ये कर्तृवाच्य का रूप हो जाएगा। दूसरा विकल्प सही है छिहत्तर नंबर में। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करें दोस्तों, कमेंट करना है आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। सतहत्तर नंबर है वाद विवादम कीदृशी पाठ्य सहगामी क्रिया। वाद विवाद जो है वो किस प्रकार की पाठ्य सहगामी क्रिया है? साहित्यिका, सांस्कृतिका, मानसिकी या कीदृशी नास्ति। ये विकल्प आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, तो बताएं इसका राइट आंसर क्या रहेगा प्रश्न नंबर सतहत्तर का। बिल्कुल साहित्य का यहाँ पर पहला ऑप्शन ही राइट आंसर रहेगा। वाद विवाद साहित्य का पाठ्य सहगामी क्रिया है। अगला है परंपरागत सहायक उपकरणानाम अंतर्गत सम्मिलित अस्ति। परंपरागत सहायक उपकरण में कौन सा सम्मिलित है? पत्र, पत्रिका, अभिनय है, श्याम पट है या भ्रमण है? बताइए अठहत्तर नंबर का राइट आंसर। परंपरागत सहायक उपकरण कौन सा है? श्याम पट है दोस्तों मेरे प्यारे साथियों। तीसरा विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला है 79, निर्धारित पाठ्यक्रमात् पाठानां चयनम अस्मिन् सिद्धान्ते परिगणितमस्ति। उद्देश्य चयन सिद्धांते, समवाय सिद्धांते, अभिरुचि सिद्धांते या व्यक्तिक विभिन्नता या सिद्धांते। तो 79 का आपको बताना है कि निर्धारित पाठ्यक्रम में पाठों का जो चयन होता है उसका क्या सिद्धांत होता है, ये बताना है आपको। पाठ चयन का सिद्धांत बताना है दोस्तों। तो पाठों का चयन करने का सिद्धांत क्या होता है? उनके उद्देश्य के चयन के सिद्धांत करना। तो उद्देश्य चयन सिद्धांत यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर है 79 का। 80 नंबर की ओर बढ़ते हैं। श्रवण भाषा कौशल से विकास है भवती, श्रवण कौशल का विकास होता है। पहला विकल्प पद्य गीता नाम अभ्यासेन, दूसरा व्याकरणात्मक ज्ञानेन, तीसरा चित्रपटनेन, चौथा लेखनाभ्यासेन। बताइए दोस्तों 80 का राइट आंसर। श्रवण कौशल का विकास किस प्रकार से होगा? तो राइट आंसर रहेगा पद्य गीता नाम अभ्यासेन, पहला विकल्प 80 का बिल्कुल सही है। अगला है पंडित प्रणाली अपि कथ्यते, पंडित प्रणाली किसे कहा जाता है? विकल्प है पाठशाला विधि, प्रश्नोत्तर विधि, सूत्र विधि या वाद विवाद विधि। पंडित प्रणाली किसे कहा जाता है मेरे प्यारे साथियों? ये क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है। चार विकल्प मैंने आपको बताए हैं। अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा। इक्यासी नंबर का सही आंसर पाठशाला विधि, पहला ऑप्शन ही रहेगा। पंडित प्रणाली पाठशाला विधि को कहा जाता है, सबसे प्राचीन विधि भी है। अगला क्वेश्चन देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, बयासी नंबर।
उन्नीस सौ छियासी राष्ट्रीय शिक्षा नीति विद्यालय उद्घाटिता। उन्नीस सौ छियासी की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी उसमें किस प्रकार के विद्यालय खोले गए थे? केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, संस्कृत विद्यालय या शिक्षा बे विद्यालय। कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बयासी आप राइट आंसर बताइए कि किस प्रकार के विद्यालय का उद्घाटन हुआ था उन्नीस सौ छियासी के राष्ट्रीय शिक्षा नीति के दौरान। तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नवोदय विद्यालय, बिल्कुल करेक्ट है, याद रख लेना दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है। अगला है, प्रभावी शिक्षक है शात, चतुर है, वाकपटु, ज्ञानवान या प्राचार्य निकटस्थ। प्रभावी शिक्षक किस प्रकार का होना चाहिए दोस्तों? तो सीधी सी बात है, प्रभावी शिक्षक को ज्ञानवान होना जरूरी है दोस्तों। तीसरा विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर, विकल्प नंबर तीन सही है। तिरासी नंबर का, कम समय में अधिक क्वेश्चन करवाने का संकल्प दोस्तों हमारा। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, मेकाले शिक्षा नीति आशय आशिता। मेकाले शिक्षा नीति का आशय क्या था? प्राच्य शिक्षा या प्रोत्साहनम, पाश्चात्य शिक्षा या प्रोत्साहनम, उपयुक्त द्वयम या न किमपि। बताइए चौरासी नंबर का राइट आंसर। जल्दी से कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है चौरासी नंबर का दोस्तों, पाश्चात्य शिक्षा या प्रोत्साहनम, दूसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं पिचासी नंबर की तरफ। तो आंतरिक मूल्यांकनेन छात्रेषु कीदृशी भावना समुत्पन्ना भवति। आंतरिक मूल्यांकन से छात्रों में कौन सी भावना का संपन्न होता है, उत्पन्न होती है? संस्कृत पठनम प्रति इच्छा या भावना, प्रतिस्पर्धा या भावना, उपयुक्त द्वयम या न किमपि उपयुक्तम। बताइए दोस्तों पिचासी का राइट आंसर। 85 का राइट आंसर दोस्तों तीसरा विकल्प रहेगा उपयुक्त द्वयम, पहला दूसरा दोनों सही है तो तीसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर छियासी क्या कह रहा है कि मूल्यांकन अवसरे शिक्षक, पहला विकल्प स्वयं प्रतिविद्येभ्य छात्रेभ्य अधिकानाकान दद्याते, दूसरा अनुशासनानुपालनभ्य अधिकांकान दद्याते, निष्पक्ष भावेन प्रतिभाये अंकान दद्याते या संक्षिप्त क्रम लिखित अंकान ददाते। यानी मूल्यांकन में शिक्षक को किस प्रकार से व्यवहार करना चाहिए, किस प्रकार अंक देने चाहिए, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा निष्पक्ष रूप से देना चाहिए, प्रतिभा के अनुसार अंकन देना चाहिए। तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है छियासी का। प्रश्न नंबर 87 की तरफ आते हैं। शिक्षण से सफलता निर्भर भवति। शिक्षण की सफलता किस पर निर्भर करती है? छात्राणाम उपरि छात्रों पर, शिक्षण शिक्षकाणाम उपरि शिक्षकों पर, उभय उपरि या अभिभावक का नाम ऊपरी। बताएं दोस्तों, शिक्षक शिक्षण की जो सफलता है वो किस पर निर्भर करती है? सीधी सी बात है, वह निर्भर करेगी दोस्तों शिक्षक के ऊपर। दूसरा विकल्प ही बिल्कुल सही रहेगा 87 का। 88 की तरफ आ जाइए। शब्दानुशासनम व्याकरणम इति उक्ति अस्ति। व्याकरण को शब्दानुशासन किसने कहा है? पाणिनि ने, पतंजलि, वरदराजस्य ने, कश्यपी। बताइए दोस्तों, व्याकरण का दूसरा नाम शब्दानुशासनम, लेकिन ये शब्दानुशासनम किसने कहा है? तो मेरे प्यारे साथियों ये कहा है पतंजलि ने। बिल्कुल दूसरा विकल्प ही सही रहेगा प्रश्न नंबर 88 का। आगे है 89 नंबर, शिक्षण मूल्यांकन से उपयोगिता अस्ति। शिक्षण में मूल्यांकन की उपयोगिता क्या है? चयनम, अधिकम, अधिगमार्थ प्रेरणा, शैक्षिक निर्देशनम या सर्वे। बताइए दोस्तों कि शिक्षण में मूल्यांकन की उपयोगिता क्या है। 89 नंबर आपके सामने है, कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है। 89 का राइट आंसर सर्वे रहेगा, विकल्प नंबर दो बिल्कुल सही, चार बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, से तम नगरम अगच्छत इत्यस्य अशुद्ध वाक्य से स्थाने शुद्धम वाक्य भविष्यति। इसका शुद्ध वाक्य आपको बनाना है, ये अशुद्ध वाक्य है, इसका शुद्ध वाक्य बताइए। चार विकल्प आपके सामने है, आंसर दीजिए। बिल्कुल प्रश्न नंबर जो नब्बे है उसका राइट आंसर रहेगा दूसरा विकल्प से तद नगरम गच्छत, दूसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा दोस्तों। ठीक है, ये थे दोस्तों आज के कुल तीस क्वेश्चन संस्कृत के, और तीस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, पेपर का लेवल कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले टेस्ट में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.